हेलो फ्रेंट्स आप सभी मित्रों का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल डीके सैनी इस्टेडी पॉइंट में आपका स्वागत है जैसे कि दोस्तो टाइटल और थमनिल से आपको समझ में आगए होगा कि आज किस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बीएड, बीएश्टीसी, प्रथमवर्स और बीएश्ची बीएड या बीएड जो थरडियर के विध्यारती हैं उनके लिए जो इंटर्निशिप के फोर्म है वो कौन सी तारिक से स्टार्ट होंगे और साथ में उनको जो इंटर्निशिप है वो कब से मिलेगी लेकिन दोस्तों बहुत सारी कोलेजेज ऐसी होती है इंटर्निशिप का फोर्म है वो अभी स्टार्ट नहीं हुए है लेकिन इंटर्निशिप के जो फोर्म है बच्चों से पहले ही भरवा लिये जाते हैं यह बड़ी अच्छी बात है ताकि बाद में बच्चों को प्रोब्लम ना आए तो दोस्तों ओनलाइन जो इनके फोर्म होंगे इंटर्निशिप के फोर्म जो ओनलाइन भरे जाएंगे उसकी डेट में बताने जा रहा हूँ साथ में दोस्तों इनको इंटर्निशिप कम बिलेगी ये भी मैं आगे की वीडियो में बताने जा रहा हूँ प्रूप के साथ में दोस्तों वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखना और जो भी विद्यारती हमारे चैनल पर नए है या इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल से डाइरेक्ट जुनने के लिए चैनल को सब्सक्रेब जरूर करना क्योंकि ऐसी जो तमाम अपडेट्स होती है वो हम हमारे चैनल पर लाते रहते हैं चले दोस्तों करते हैं वीडियो के स्टार्ट बिना टाइम वेश्ट के तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहां पर आपके सामने यहां पर एक चीज़ दिखाए देरे होगी सबसे पहले नंबर पर आ रहा है परतम चरण तो दोस्तों परतम चरण के अंदर जो final year के अंदर जो students है उनको internship दी जारी है और आप यहाँ पर देख सकते हैं इनके जो form है वो यहाँ तक बरवाये गए थे आप देख सकते हैं यहाँ पर इनके जो form है वो 28 परवरी से लेकर 7 मार्च तक बरवाये गए थे और इनको जो internship है वो date बढ़ा दी गई थी फोरम बरने की आप यहाँ पर देख सकते हैं इनको 15 तारिक को अलोट होते इसकुल लेकिन अब इनको 21 तारिक को इसकुल अलोट होंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की साइड second round के अंदर जो है दुत्य चरण के अंदर फस्टेर वाले विध्यारतियों को internship दी जाएगी जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर दुत्य चरण के अंदर आप देख सकते हैं डियल एड बी एड प्रथम वर्स बी एड एम एड दुत्य वर्स एवं बी एड बी एड बी एड बी एड तृत्य वर्स में उन समस्त सिख्षक प्रैसिक्षन संस्तानों के समस्त प्रैसिक सानारति जिने दुत्य चरण येतु चिन्नित किया गया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 21 मार्च को इंटर्सिब मिलेगी वो स्टार्ट हो सकते हैं उसके बाद में दोस्तों जो आपको स्कूल अलोट होगा उसकी डेट भी आपर बताई गई है 1 अपरेल से लेकर 7 अपरेल के मद्ध में आपका जो स्कूल अलोट है इंटर्सिब के लिए वो हो जाएगा दोस्तों आगे जो भी सूचना होगी क्योंकि अभी जो साइट पर शेडूल अपडेट नहीं हुआ है यह संभावित डेट है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जब आपको इंटर्सिब मिल जाएगी उसके 10 दिन के अंदर-अंदर आपको इसकुल में जोइन भी होना पड़ेगा उसके अंदर क्या-क्या डोकुमेंट साइए कैसे आपको एपलिकेशन लिखनी होती है इसके उपर मैंने ओल्डेडी वीडियो बना रही है आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके चेक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो में नेस्ट अपडेट के साथ तब तक के लिए आपका धन्यवाद